क्या WhatsApp Marketing Legal है इंडिया में? Is WhatsApp marketing legal in India? So the answer is no, WhatsApp marketing India में लीगल नहीं है। तो आप पूछ सकते हो कि भाई सुनील फिर आप क्यों WhatsApp Marketing को प्रमोट करते हो? तो my dear friends, confusion clear करते हैं यहाँ पर। हम WhatsApp पर Marketing नहीं करते, ना हम कर सकते और ना ही ये लीगल है और ना ही WhatsApp अलाउ करेगा। तो फिर आपका क्वेश्चन आएगा कि फिर आप WhatsApp पर कर क्या सकते हैं? सो माय डियर फ्रेंड्स, हम WhatsApp पर Marketing नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे मैं आपको समझाता हूँ। आपने फेसबुक पर ऐड चलाया, वहाँ से आपको लीड्स आई, यानी कस्टमर्स ने अपनी कंसेंट से, अपनी स्वेच्छा से आपको अपना number, mobile number, email ID दिया है। अब कस्टमर आपकी लीड है। Marketing आपने फेसबुक पर की है, कस्टमर अब आपका लीड है। अब आप उसको नर्चर कर रहे हैं, Marketing नहीं कर रहे हैं, आप lead Nurturing कर रहे हैं WhatsApp पर, और वो भी पर्सनलाइज्ड। मान के चलिए मैंने आपको अपना नंबर और नाम और ईमेल आईडी दे दिया, अब मैं आपके सेल्स फनल में हूँ, मैं आपकी लीड हूँ। अब आप मुझे मैसेजेस भेज रहे हैं Sunil this this and that, तो you are nurturing me. Nurture करने में और Marketing करने में फ़र्क है। तो Marketing करना WhatsApp पर लीगल नहीं है इंडिया में, and nurturing yes you can do it. So nurturing is allowed. Can I use WhatsApp for marketing? Next question ये हो सकता है। So WhatsApp marketing is a type of messenger marketing. Marketing तो हम कर ही नहीं सकते, सिंपल सी बात है, बट बिजनेस WhatsApp को हम सजा सकते हैं इस तरीके से कि कोई हमें मैसेज भेजेगा तो उसको हमारी प्रोफाइल, पोर्टफोलियो, सर्विसेज बहुत कुछ दिख सकता है। वो Marketing नहीं है। फ़र्क समझिए कि Marketing वो होती है जब हम कस्टमर के पास चल के जाते हैं अपने आप से, जो फेसबुक पे जा रहे हैं हम, गूगल पे ऐड चला के जा रहे हैं हम, एसईओ के थ्रू जा रहे हैं, दैट इज़ Marketing. हम कस्टमर के पास जा रहे हैं, बट कस्टमर एक बार हमारे पास आ गया तो फिर हम उसको नर्चर कर रहे हैं, पालन पोषण कर रहे हैं, उसको एजुकेट कर रहे हैं कि भाई ये हमारी सर्विसेज नहीं, हमारे प्रोडक्ट्स हैं। फिर हम उसको लॉयल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आई होप मेरे आंसर से आप सेटिस्फाइड हैं। तो आप Nurturing के लिए इस्तेमाल कीजिए, बर्थडे विशेज़ के लिए कीजिए, और जो आपके कस्टमर्स ऑलरेडी हैं उन्हें Payment Reminders भेजिए। तो वो आपके ऑलरेडी कस्टमर्स हैं, वो आपको जानते हैं, वो समझते हैं, उनको लगता है कि आप स्पैम नहीं कर रहे हो। तो spamming is not allowed on WhatsApp, right? So that's all, that was a small video, but I hope कि आपका आंसर क्लियर हो गया और आपको Marketing और Nurturing में फ़र्क समझ में आ गया है। जो WhatsApp पर marketing not allowed and WhatsApp पर nurturing yes you can do it. Thank you very much.